जय हिंद दोस्तों, Tyagi Trading Tips में आपका स्वागत है। दोस्तों हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, पहला शेयर होगा इंजीनियर्स इंडिया, दो शेयर होंगे चालीस रुपये से सस्ते, एक शेयर होगा नौ रुपये वाला, ठीक है, जिसके क्वार्टरली रिजल्ट आए हैं। तो ओवरऑल मिला के यहाँ पर चार शेयर के बारे में बात होने वाली है। बाई और सेल की किसी भी तरह की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। कुछ पॉइंट्स मैं यहाँ पर रखूँगा, आपको अच्छा लगता है तो आगे बढ़ सकते हैं, हो सकता है आपके पास शेयर हो, ठीक है। खरीदने का तरीका मैंने आपको बता के रखा हुआ है। स्टॉक मार्केट में अगर ज़िंदा रहना चाहते हैं और आने वाले दस बीस तीस साल तक पैसा कमाना चाहते हैं तो मेरे फॉर्मूले को आपको रटना होगा। उसके अलावा कितना भी अपना दिमाग लगाइए, कोई काम चीज़ नहीं करने वाली है जी। क्या आपने बोल के रखा हुआ, राइट कंपनी। राइट कंपनी कौन सी होती है Tyagi Trading Tips? जो कि आने वाले टाइम में बिजनेस जिसका चलता रहे, पहले भी चल रहा था आगे भी चलता रहे, राइट कंपनी। उसके बाद राइट प्राइस, गिरावट वाला भाव। अच्छी कंपनी होने से पैसा नहीं बनेगा, राइट भाव भी आपको देखना पड़ेगा। इतनी सारी अच्छी कंपनियां हैं, उनके अच्छे अच्छे प्रॉफिट आ रहे हैं, आपको क्या एक रुपया मिल रहा है? नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो अच्छी कंपनियों से काम नहीं, अच्छा भाव कम मिलेगा, इंतज़ार करना पड़ता है जी। कोई शेयर लगातार गिर रहा है तो हम उसके अंदर ज़बरदस्ती घुस जाएं क्या? नहीं, ज़बरदस्ती नहीं घुसना है आपको। हाँ, किसी लेवल पे हो सकता है आपको अच्छा लगे, लेकिन जहाँ पर वो अच्छा लगेगा तो बड़े प्लेयर के पास सभी का डेटा है कि एक नॉर्मल इंसान का दिमाग कैसे काम करता है। तो जहाँ तक वो आप सोच रहे हैं गिरेगा, उससे ज़्यादा नीचे गिरेगा। और एक आपका नॉर्मल एवरेज का जिन लोगों का देखिए डेटा रहता है, इन लोगों के पास ये समझ जाते हैं कि कहाँ पर ज़्यादातर रिटेल निवेशक बेच रहा है या रिटेल निवेशक खरीद रहा है। इनके पास पूरा डेटा रहता है और कहाँ तक रिटेल निवेशक की आ, डरने की सारी चीज़ें इनके पास रहती हैं, इनको सारी चीज़ें मालूम है। इसलिए रिटेल निवेशक ज़्यादातर टाइम पर धोखा खा जाता है और वो पैसा नहीं बना पाता है। लेकिन उसको बड़ा अफसोस होता है जब शेयर गिर जाता है, गिरने के बाद जब वो बढ़ता है और उसने वो एक बार ख़रीदा भी होता है, लेकिन थोड़ा सा नीचे गिरने पे उसके द्वारा जो बेच दिया जाता है शेयर, बाद में बड़ा अफसोस होता है उसको, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म में अच्छी कंपनियां पैसा बना के देती हैं, आपको बिजनेस पे बिलीव करना चाहिए। अगर गिरावट पे कोई शेयर अगर मिला तो उसके बाद देखिए कोई कंपनी आपको धोखा दे सकती है, अच्छी कंपनी भी, तो उसके लिए इसी फॉर्मूले के अंदर अगला नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, राइट कंपनी राइट प्राइस। पहले ही फिक्स कीजिए कि कितना पैसा किसी कंपनी के अंदर लगाना है और उसको लगाना है टुकड़ों टुकड़ों में, एक बार में नहीं खरीदना है। इस फॉर्मूले को रट लीजिए, आपका बेड़ा पार, आपको कोई छू भी नहीं सकता। स्टॉक मार्केट आपके पैरों में गिर के रोने लगेगा। जैसे ये स्टेप स्टेप आता है ना टुकड़ों टुकड़ों में, राइट प्राइस यानी कि गिरावट वाला भाव ज़्यादातर केस में, ठीक है। तो इस चीज़ को रट लीजिए आप, उसके बाद देखिए मज़ा किस किस तरीके से आता है। देखिए आपकी गलती मैं यहाँ पर बता सकता हूँ, ह्यूज क्वांटिटी मारते हैं, ठीक है। खरीद लिया है किसी शेयर को, जल्दीबाजी में खरीदा है, इंट्राडे में फंस गए या फिर थोड़े समय के लिए मारा था या फिर ह्यूज क्वांटिटी मारी। देखिए सबसे बड़ी दिक्कत आपकी जो रहने वाली है वो रहने वाली है ह्यूज क्वांटिटी की। सबसे जब बड़ी क्या होगा, ह्यूज क्वांटिटी मारने के बाद प्रॉफिट बन गया तो बड़ा मज़ा, लेकिन वो सारा प्रॉफिट ले भी नहीं पाएंगे। थोड़ा बहुत ही ह्यूज क्वांटिटी मारी, चार पाँच हज़ार शेयर मार दिए, दो रुपये ऊपर दस हज़ार रुपये मज़ा आ गया, सारे में अपनी वाहवाही कर रहे कि आज तो दस हज़ार रुपये एक दिन के अंदर बना लिए, अब तो पूरे महीने में इतना, साल में इतना और दस साल में इतना बन गया करोड़पति। ठीक है, ये सारा चीज़ कभी देखेंगे नहीं कि लिए तो ऊपर दो रुपये, अब शेयर गिरा पड़ा है पंद्रह रुपये नीचे, ठीक है, दिक्कत हो गई। अगर वहीं पर हज़ार शेयर खरीदते, मैं मना नहीं कर रहा हूँ कि अगर आपका मन है किसी शेयर को अच्छा आपको लग रहा है तो खरीदिए उसको टुकड़ों टुकड़ों में, एक काम तो किया ना आपने। देखिए स्टार्टिंग में जब कोई शेयर आप थोड़ा खरीदते हैं तो आपको मालूम पता चल जाता है कि नहीं गलती हो गई, अब इसको गिर जाने दें, अब इसको गिर जाने दें अच्छा खासा, लेकिन ज़्यादा खरीद लिया तो नुकसान दिखाई देगा, बेच सकते नहीं है। ठीक है, तो आपको ये बात समझ में आ जानी चाहिए, नहीं आएगी तो बड़ी दिक्कत आपके साथ होने वाली है। ठीक है, तो इंजीनियर्स इंडिया के अंदर अगर बात करें तो बढ़िया शेयर मुझे लग रहा है। ठीक है, तो फॉर्मूले को आपको रटना पड़ेगा। अभी आप इस समय देख सकते हैं कि कितने लोगों को दिक्कत हो रही है। जितना आप अनुमान लगा रहे थे उससे ज़्यादा तेज़ी बनी और जितना आप अनुमान लगा रहे हैं उससे ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। और गिरावट का सबसे बड़ा कारण ही ये है कि ज़्यादा बड़ी तेज़ी बनी थी शेयर्स के अंदर और आप गुमराह हो रहे हैं। ऐसे ही जिन जिन शेयर्स के अंदर ज़बरदस्त तेज़ी बनी थी उनको थोड़ा सा गिरने भी नहीं दे रहे हैं आप, ढंग से गिरने भी नहीं दे रहे। ठीक है, लेकिन भूल जाइए बड़ा प्लेयर को किसी शेयर से कोई प्यार नहीं है। वो जिस दिन बेचना शुरू करेगा वो इतना गिरेगा कि आप दिमाग खराब हो जाएगा आपका। तेजी में आके ये मत सोचिए कि वैसे ही तेजी बन रही, नहीं, बड़ा प्लेयर उसके अंदर पैसा मार रहा है तब वो तेजी बन रही। आप ना तो किसी शेयर को हिला सकते हैं ना गिरा सकते हैं। ठीक है, तो बड़े प्लेयर के साथ रहिए। बड़ा प्लेयर गिरावट पे खरीदता है, रट लीजिए इसको, बड़ा प्लेयर गिरावट पे खरीदता है, तेजी में बेच देता है। और आप इसका शायद उल्टा करते हो, तेजी में खरीदना और गिरावट पे बेच कर निकल जाना। ठीक है, चलिए तो पहले इस शेयर को देख लेते हैं। इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की अगर बात करते हैं तो एक सौ नवासी रुपये का भाव यहाँ पर देखने को मिल रहा है। सबसे पहले तो यही देख लेते हैं कि ये कितने रुपए से गिरा हुआ, तीन सौ तीन रुपये से। तो अच्छी खासी गिरावट भी हो गई है, लेकिन ये भी मत भूलिए कि अच्छी खासी इसके अंदर तेज़ी बनी थी। कितने रुपए से तेज़ी बनी थी? एक सौ छब्बीस रुपये से। और थोड़ा पहले चले जाते हैं, पाँच साल का चार्ट पैटर्न देखते हैं तो बिल्कुल ये शेयर रुका हुआ था, बिल्कुल शांत पड़ा हुआ था साठ रुपये। उसके बाद ज़बरदस्त इसके अंदर तेज़ी बनती है और ये शेयर पहुँच जाता है साठ रुपये से दो सौ तीन सौ रुपये के आसपास। लेकिन कुछ लोगों को समझ में नहीं आता कि तीन सौ रुपये का शेयर इतनी ज़बरदस्त तेज़ी दिखा दे तो हम ऊपर ही टॉप पर ही खरीदें।
समझ में देखिए अब गिरावट पे अच्छा खासा भाव मिल रहा है। अब इसका हम मैक्सिमम चार्ट पैटर्न खोल लेते हैं तो हमारा सारी चीज़ें डाउट क्लियर हो जाती हैं कि ये शेयर तो पहले भी इतने इतने भाव ऊपर की साइड में दिखा चुका है। मतलब कि जो भाव इस समय करंट का यहाँ पर देखने को मिल रहा है, कोई बड़ी तेजी अभी यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो भाव सही भी हो सकता है हमारे एसआईपी करने के हिसाब से, ठीक है। मार्केट कैप इसका रट लीजिए, दस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, ठीक है। तो सारी चीज़ें हमें यहाँ पर मिल रही है, राइट कंपनी मिल रही है, राइट प्राइस पर हमें मिल रही है। और कुछ लोग ऊपर की साइड में हो सकता है दो सौ पे फंसे हों, ठीक है, कुछ दो सौ दस पे फंसे हों, ठीक है, लेकिन थोड़ी थोड़ी गिरावट पे अच्छी खासी बीस बीस, देखिए अगर दो सौ पे कोई शेयर खरीद रहे हैं तो कम से कम पच्चीस रुपए की गिरावट पे तो दोबारा खरीदें, और पच्चीस तीस रुपए की गिरावट होगी तब खरीदें, ठीक है। तब तो थोड़ा सा लगेगा कि हाँ आपने पचास साठ रुपए की गिरावट हुई उसको कवर किया, ठीक है। गिरावट की कोई तैयारी कीजिए। देखिए पैसा कमाने वाले लोग तो ऐसे भी कमा लेते हैं, लेकिन आप उस चीज़ को रटते नहीं हैं। क्या कि आपको दो सौ रुपये से ऊपर ही क्यों लेना पैसा, नीचे भी तो ले सकते हैं। ये नीचे से कैसे फ़ायदा हो जाएगा बताइए। देखिए रट लीजिए, ये यू शेप बना लीजिए, अगर आपसे रटा नहीं जा रहा तो अपने बच्चों को सिखा दीजिए। ये यू है ना, यू आपको कमाल कर देगा, करोड़पति बना के छोड़ेगा आपको ये। देखिए दो सौ इधर लिखा, दो सौ इधर लिखा, वो कसम खाइए, किसी की मत सुनिए, होगा कोई वॉरेन बफेट, होगा राकेश झुनझुनवाला, होगा बड़ा प्लेयर, हमें किसी से कोई मतलब नहीं है। हमारा फॉर्मूला है, हम उस पर काम करेंगे। क्या हम आज के बाद गिरावट से पैसा कमाएंगे, हमें तेजी चाहिए ही नहीं। तेजी से सख्त नफरत करो, क्योंकि तेजी में ट्रैप हुआ पर्सन जब गिरावट होती है तो बड़ी मुश्किल से निकल पाता है। गिरावट अच्छी खासी ढूंढिए और गिरावट पे थोड़ा थोड़ा करके खरीदिए और बोलिए कि गिरावट हो एसआईपी करूंगा। कोई कंपनी चूज कीजिए, उसमें थोड़ा थोड़ा खरीदना, ये सबसे बेस्ट तरीका होता है। और जहाँ से खरीदना शुरू किया, मान लीजिए दो सौ रुपये से खरीदना शुरू किया, शेयर पहुंच गया सौ रुपये तक, सौ रुपये तक आप थोड़ा थोड़ा खरीद रहे थे, आने वाले टाइम में फिर दो सौ आ गया, बन गया आपका पैसा। ज़्यादातर केस में ऐसा ही होता है कि बढ़िया कंपनियां नीचे गिरेंगी फिर उठेंगी, बढ़िया कंपनियां नीचे गिरेंगी फिर उठेंगी। चलिए इस कंपनी के फंडामेंटल देख लेते हैं। तो दोस्तों अगर किसी शेयर के अंदर ज़बरदस्त गिरावट या थोड़ी एकदम सी गिरावट देखने को मिल जाए तो इस समय आपको डरना और घबराना नहीं है, क्योंकि क्वार्टरली रिजल्ट आ रहे हैं। किसी कंपनी के रिजल्ट्स कमज़ोर आ सकते हैं, कई बार आते भी हैं, पहले भी कई बार आते हैं, लेकिन उसके बाद अच्छे भी आ जाते हैं। अगर आपको अच्छी कंपनी लग रही है तो रिजल्ट थोड़े से कमज़ोर भी हों तो डरने वाली बात नहीं है। तो 29 को इस कंपनी के 29 अक्टूबर को रिजल्ट भी आ रहे हैं, तो चाहो तो रिजल्ट के बाद आप थोड़ा सा अनुमान लगा सकते हैं, ठीक है। देखेंगे यहाँ पर 818 करोड़ का एक साल पहले रेवेन्यू था, उसके बाद 790 करोड़ का, उसके बाद आठ सौ अड़सठ करोड़ का, उसके बाद 805 करोड़, 624 करोड़ का। प्रॉफिट एक सौ उनतालीस करोड़ का, एक सौ सत्ताईस करोड़, तिरसठ करोड़। देखिए कभी कभी प्रॉफिट गिर जाता है, उसके बाद फिर बढ़ जाता है। गिर गया था पिछली बार, शायद अब बढ़कर आ जाए, ठीक है। अब यहाँ से बात नहीं बनती है, बात बनेगी हमारी कि हम जब पूरे पूरे साल का डेटा देखेंगे तो कभी-कभी देखिए पहले इस कंपनी को बड़ा बड़ा प्रॉफिट होता था, छः सौ बत्तीस करोड़ का प्रॉफिट, ठीक है। और उससे, उसके बाद देखेंगे चार सौ तिरसठ करोड़, चार सौ तिरासी करोड़ का, उसके बाद तीन सौ तेरह, गिरते गिरते प्रॉफिट कितना तक नीचे तक पहुंच गया था, देखिए यहाँ पर लगभग दो सौ अठहत्तर रुपये तक। फिर धीरे धीरे पूरे पूरे साल का है ये प्रॉफिट बढ़ना शुरू हो रहा है, ठीक है। तो कंपनी आगे थोड़ी सी ग्रोथ धीरे धीरे कर रही है, स्पीड कम है, इसलिए शेयर का भाव भी थोड़ा सस्ता मिल रहा है। चाहो तो शेयर पर फोकस कर सकते हो आप। कमाल की बात यह है कि इस कंपनी पे कोई कर्ज नहीं है। रिजर्व देखेंगे इस कंपनी के अंदर कितना है, एक हज़ार नौ सौ चौहत्तर करोड़ का। कितना रिजर्व है, एक हज़ार नौ सौ चौहत्तर करोड़ का। बोरोइंग कितनी है, तैंतीस करोड़ की। टोटल एसेट्स कितने हैं इस कंपनी के पास, चार हज़ार सात सौ बयालीस करोड़ के। कितने, चार हज़ार सात सौ बयालीस करोड़ के। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि क्या एफ I D I यहाँ पर अपनी होल्डिंग बढ़ाकर बैठे हैं या माल बेच रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अभी हाल फिलहाल में अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले प्रमोटर की होल्डिंग देखिए, सबसे बड़ी बात तो निकल कर आती है प्रमोटर की होल्डिंग 51.32% ही है, ठीक है, ना घट रही है ना बढ़ रही है, बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पर अगर देखते हैं एफ आई सेवन परसेंट थे, कितना, सेवन परसेंट, अभी कितना है, seven point three one percent है। चलिए थोड़ा सा घटेंगे बढ़ेंगे, ये चलता रहता है। अगर हम यहाँ पर देखें डी I S की तो तेरह परसेंट थे, अभी कितना है, ग्यारह परसेंट है, ठीक है। तो एफ I D I आते रहते हैं जाते रहते हैं। बहुत सारी कंपनियाँ ऐसी हैं मैं दिखाने वाला हूँ, वहाँ पर प्रमोटर है ही नहीं। एक कंपनी में आपको दिखाऊंगा प्रमोटर है ही नहीं, फिर भी शेयर के अंदर तेजी बनती है, कैसे करोगे, ठीक है। तो बढ़िया कंपनी है, चाहो तो इस पर फोकस कर सकते हो। दोस्तों दो चालीस रुपये से सस्ते वाले जो शेयर हैं उनसे पहले आपको देखना होगा आई सी आई सी बैंक। इस कंपनी के अंदर प्रमोटर्स नहीं है, एफ I D I S की बड़ी अच्छी होल्डिंग है, शानदार, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो शेयर के अंदर तेजी बनी है जी, कैसे बनी है आप बता सकते हैं, तो शेयर कभी भागा ही नहीं है <clears throat> ये तो कभी भागता ही नहीं है। देखिए इस शेयर को मैं ढाई सौ रुपये से कवर कर रहा हूँ, यहाँ तक आज की डेट में आ चुका है। इसको देखिए पाँच साल पहले कितने का शेयर होता था ये, देखिए यहाँ पर कितने का, तीन सौ सैंतीस रुपये का शेयर होता था। उसके बाद से धीरे धीरे तेजी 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 तेजी, कितना पैसा इसने बना के दे दिया होगा जी नहीं मालूम है। देखिए आज की डेट में इसने जो पैसा बना के दे दिया है, कितने गुना पैसा कर दिया है। देखिए अगर इसके अंदर किसी ने एफडी करी होगी तो उसका पैसा इतना कोई खास नहीं बना होगा, ठीक है। साढ़े तीन गुना पैसा इसने कर दिया। एफडी करोगे तो अभी पाँच दस साल भी नहीं हुए हैं, इसके अंदर फ़ायदा ही नहीं था किसी को एफडी करने में। वो सीधा उठा के ढाई सौ तीन सौ रुपये के हिसाब से शेयर खरीद कर डाल देता, तो ज़्यादा भी नहीं, तीन सौ रुपये से अगर वो नौ सौ रुपये भी लेने में कामयाब हो जाता तब भी उसका बड़ा पैसा बन जाता। मैं बोलता हूँ कि चार सौ पे आपने देखा, चार सौ से बारह सौ रुपये, अब देखिए कितना है बारह सौ, तब भी आपके दो सौ परसेंट के रिटर्न बनने हैं। तो बढ़िया कंपनियाँ आपको ढूंढनी पड़ेंगी, अच्छे अच्छे शेयर आपको मिलेंगे जहाँ पर पैसा बना के देगा। अब ये शेयर के अलावा आपको दूसरी जगह जाने की आवश्यकता ही नहीं है।
अगर आप चाहो तो इस शेयर के अंदर ही काम कर सकते हो, पूरी ज़िंदगी निकाल दीजिए शेयर के अंदर काम करके, कहीं दूसरी जगह जाने की आवश्यकता नहीं है। आप इसके खिलाड़ी बन जाएंगे। गिरावट पे खरीदना है, तेज़ी में बेचना है, जल्दीबाजी नहीं करनी है, जल्दीबाजी नहीं करनी है। हाँ, दो सौ ढाई सौ रुपये की गिरावट नीचे हो सकती है मैक्सिमम, ऊपर की साइड में तेज़ी भी उतनी रहेगी, उससे ज़्यादा कोई तेज़ी अभी नहीं बनेगी हाल फिलहाल में। मार्केट कैप इसका देख लीजिए कितना हो चुका है, आठ हज़ार, इस कंपनी का आठ लाख करोड़, नौ लाख करोड़ का मार्केट चले, नौ लाख करोड़ का मार्केट कैप हो चुका है। चलिए देख लेते हैं इस कंपनी के यहाँ पर फंडामेंटल में कोई दिक्कत नहीं है। अगर किसी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, बस किसी को डर लगता है कि मुझे पैसा खो ना जाए, करते रहिए इस कंपनी के अंदर काम, ठीक है। चलिए दोस्तों, बातों पे थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए आपको। जब तीन सौ का था लंबे समय के लिए होल्ड करना, अब यहाँ पर आ चुका है, मल्टी बैगर रिटर्न के लिए होल्ड नहीं करना आईसीआईसीआई बैंक को। नीचे अच्छी खासी गिरावट पे चार पाँच छः परसेंट का प्रॉफिट बनता है, लेके निकलिए, फिर दोबारा मौका मिलेगा खरीदने का। टुकड़ों टुकड़ों में खरीदना है और, और थोड़ा प्रॉफिट होता है लेकर निकलना है, फिर दोबारा से वेट करना है। यहाँ पर मैक्सिमम आपका डबल पैसा हो सकता है बस, या फिर पचास परसेंट और मान के चलें, या पच्चीस तीस परसेंट, उसके बाद ये भी शेयर रुक जाएगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप लेकर बैठे हुए हैं और आपने बहुत बड़ा पैसा इसके अंदर लगा दिया, आप कह रहे हैं कि चार गुना पैसा हो जाएगा तभी मैं निकलूंगा। नहीं, बैंकों के अंदर ऐसा नहीं मिलता है कि मतलब कि जो शेयर गिरे हुए थे सरकारी कंपनी, उन्होंने अच्छा पैसा आपको बना के दे दिया है, लेकिन अब बैंकों के अंदर ये नहीं कि आप इसको लेकर बैठ गए और कह रहे हैं कि मेरा दस गुना पैसा मुझे चाहिए। नहीं बाबूजी, आप फेल हो जाएंगे, कोई पैसा नहीं बना पाएंगे ज़्यादा खास। हाँ ये है कि ये सिक्योर रहेगा, आपका पैसा जाने नहीं देगा, पैसा जाएगा नहीं, क्योंकि बैंक निफ्टी जब तक रहेगी, निफ्टी फिफ्टी के अंदर जब तक लोग काम करते रहेंगे ऑप्शन के अंदर, इस किसके अंदर मूवमेंट आपको देखने को मिलता रहेगा। कहीं दूसरी जगह जाने की आवश्यकता ही नहीं है। ये अनमोल बात बता रहा हूँ स्टॉक मार्केट के अपने एक्सपीरियंस के बाद। चलिए एफ आईज यहाँ पर देखिए कितने हैं, forty five percent, D Is कितने हैं, फोर्टी फोर परसेंट, ठीक है। तो आधा से ज़्यादा तो एफ I D Is ने इसको कंट्रोल करके रखा हुआ, ठीक है। तो कंट्रोल करने का कारण क्या है कि कॉल पुट से पैसा कमाना उनको, इसलिए कंट्रोल करके रखा हुआ है। समझ में बात आ रही है कि नहीं? प्रमोटर का कोई प्रमोटर यहाँ पे नहीं है, ठीक है। फिर भी शेयर हिलता है डुलता है, ठीक है। तो कहीं कहीं पर आपको लगेगा प्रमोटर नहीं है या कम हो गए हैं, अगर एफ I D Is हैं वहाँ पर तो शेयर दम दौड़ सकता है। चलिए दोस्तों, पहला शेयर होगा उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक। क्या करें इसके अंदर, एक साल का हाई तो Tyagi Trading Tips इसका बासठ रुपये होता था, ये तो गिर गिर कर बासठ चालीस रुपये से भी नीचे आ गया, ठीक है। तो पहला केस नहीं है ऐसा कि जो पहली बार ऐसा कुछ देखने को मिल रहा हो, ऐसा मल्टीपल टाइम बहुत सारी कंपनियों के अंदर हो चुका है। बस ये है कि क्या डूब जाएगा, क्या खत्म हो जाएगा, गिरावट कभी खराब नहीं होती है। जो शेयर आज बड़े शानदार आसमान छू रहे हैं वो कभी गिरे हुए थे नीचे की साइड में। जिसकी वाहवाही कर रहे हो आप टाटा पावर की, वो कभी तीस रुपए का शेयर होता था, बताइए ना, तीस रुपए से कहाँ मारा उसने, ठीक है। तो अदानी पावर की आप वाहवाही कर रहे हैं, तीस रुपए का शेयर होता था बाबूजी, वो उठा के देख लीजिए आप चार्ट पैटर्न।
ठीक है ना। तो अगर कोई सस्ता शेयर है और मिल रहा है आपको, इसका मतलब ये नहीं कि वो ख़राब हो गया, ठीक है। रिकमेंडेशन किसी की नहीं है, मैं जस्ट अपना व्यू आपके सामने रख रहा हूँ, ठीक है। सात हज़ार करोड़ का मार्केट कैप इस कंपनी का है, कितना? सात हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, ठीक है। तो सस्ते ही दाम पर मिल रही है, उनतालीस रुपये का भाव है, और भी बड़ी यहाँ से गिरावट होती है तो अट्रैक्टिव हो जाएगा। लेकिन हाँ, बड़ा प्लेयर चुपचाप खरीद लेगा और फिर इसी शेयर को आसमान पे ले जाकर बेचेगा। चलिए दोस्तों, अगर बात करते हैं इस कंपनी के उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के फंडामेंटल के बारे में, तो देखिए मुझे तो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। आप देख लीजिए कि चालीस उनतालीस रुपये का शेयर है, ठीक है। तो किस तरह के फंडामेंटल आपको दिख रहे हैं। तो जून क्वार्टर की बात करें, एक हज़ार दो सौ सतासी करोड़ का रेवेन्यू, उसके बाद एक हज़ार तीन सौ इक्यानवे करोड़ का, उसके बाद एक हज़ार चार सौ इकहत्तर करोड़ का, उसके बाद एक हज़ार पाँच सौ उनतीस करोड़ का, उसके बाद देखेंगे एक हज़ार पाँच सौ सतहत्तर करोड़ का, ठीक है। उसके बाद भी शेयर भागते नहीं है, ठीक है। इसलिए मैं रिकमेंडेशन के लिए आपको मना कर रहा हूँ। कंपनी मुझे ठीक लग रही है, आप आगे आप खुद थोड़ा सा विचार कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि जब समय देने वाली बात आती है, कोई समय नहीं देता है, सबसे बड़ी दिक्कत वाली बात है। आपके लिए शेयर ख़राब कब हो जाता है? जब शेयर गिर जाता है, लेकिन मेरे लिए नहीं, क्योंकि मुझे मालूम है कि लॉन्ग टर्म में पैसा बना के दे सकता है कोई शेयर अगर उसके फंडामेंटल मजबूत है, ठीक है। तो ये अंतर होता है लॉन्ग टर्म वाले में और शॉर्ट टर्म वाले में। शॉर्ट टर्म वाला एकदम हिल जाता है, थोड़ा सा झटका लगेगा वो बिखर जाएगा, ठीक है। तो ये बात आपको मालूम होनी चाहिए, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो एक साल पहले इस कंपनी का प्रॉफिट 324 करोड़ का था, उसके बाद 328 करोड़, 300 करोड़, 330 करोड़, उसके बाद 301 करोड़, ठीक है। तो थोड़ा सा घट रहा है प्रॉफिट। अब देखते हैं जो अगले क्वार्टर यहाँ पे 24 अक्टूबर को क्या चीज़ देखने को मिलती है। तो ग्रोस एनपीए की अगर बात करते हैं इस कंपनी का two point five two पर फाइव टू परसेंट है और नेट एनपीए देखिए zero point four one percent है, ठीक है। तो जितना ये कम रहेगा उतनी ही अच्छी बात है, ठीक है। तो ओवरऑल मिला के देखते हैं तो रिजल्ट्स कंपनी के ठीक ही हैं जो प्रीवियसली हैं। अभी क्वार्टर टू के रिजल्ट आएंगे 24 अक्टूबर को, तब आप देख लीजिएगा। कोई क्वार्टर ख़राब भी आ जाता है तो इसका मतलब ये नहीं कि ख़राब हो गया शेयर, ठीक है। चलिए अगला शेयर है उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक। अभी उज्जीवन की बात चल रही थी, अब उत्कर्ष की बात चल रही है। फोर्टी थ्री रुपीज़ का है, ठीक है। तो उसके अंदर अगर आप देखते हैं किसके अंदर, मैंने प्रमोटर की होल्डिंग आपको नहीं दिखाई है किसके अंदर, उज्जीवन के अंदर अगर देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग जीरो है, तो घबराना नहीं है, डरना नहीं है इस चीज़ को लेकर। एफ I D S की होल्डिंग उसके अंदर है, ठीक है। तो उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस की बात करें, इसके अंदर प्रमोटर की होल्डिंग है, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। चलिए तो यहाँ पर देख लीजिए उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक की अगर बात करते हैं तो फोर्टी थ्री रुपीज़ के आसपास यहाँ पर चल रहा है शेयर ये, ठीक है। तो अगर देखें एक साल पहले कितने का होता था, ठीक है, तो हाई कितना बनाया था इसने, सिक्सटी एट रुपीज़ का, कितना, सिक्सटी एट रुपीज़ का। लो कितना मारा अभी, फोर्टी टू रुपीज़ के आसपास मारा है, ठीक है। तो अब ये शेयर ख़राब हो गया, क्योंकि गिर गया है तो ख़राब हो गया, तेज़ी बना देगा तो अच्छा हो जाएगा। भले कि वो वोडाफोन आइडिया का शेयर हो, ठीक है, अगर उसने तेज़ी बना दी तो वो सब पब्लिक के लिए बढ़िया होने वाला है, ठीक है। अगर वो नहीं भागा तो बेकार हो जाएगा। कोई भी अच्छी कंपनी, इन्फोसिस गिरी थी, ख़राब हो गई, कूड़ा हो गई थी सभी के लिए। इन्फोसिस दो हज़ार रुपये से गिरकर तेरह सौ, बारह, साढ़े बारह सौ, तेरह सौ रुपये के आसपास पहुंच गया, वो कूड़ा हो गया, फिर वो वहीं पहुंच गया तो अब वो अच्छा हो गया। गिरेगा ख़राब।
तो किसी के लिए याद रखिएगा, किसी के लिए कोई शेयर अगर गिरा है, अगर टाटा पावर सौ रुपये से गिरकर नीचे तीस रुपये पहुंच गया तो जिसने खरीदा उसके लिए ख़राब, लेकिन किसी के लिए वो अपॉर्चुनिटी बन सकता है। तो मार्केट में यहाँ पर देखिए कि कहाँ पर लोग ज़्यादा फंसे हुए हैं। फंसे होने का मतलब ये नहीं कि बेकार कूड़ा कंपनी को आपने ढूंढ लिया, नहीं, अच्छी कंपनियों के अंदर जिनका बिजनेस चल रहा है, काम चल रहा है, उनके अंदर अगर गिरावट हुई है और लोग फंसे हैं तो मतलब कि आपका पैसा बन सकता है वहाँ पर, वहाँ पर आपका पैसा फंस सक-, बन सकता है। तो गिरावट क्या ख़राब होती है कि किसी ने बोला कि गिरावट, आपके बहुत सारे कमेंट आते हैं Tyagi Trading Tips, हमने बोला था ये गिरेगा। अरे मेरे भाई, मैं तो खुद बोलता हूँ शेयर गिरते हैं। कितने एग्जाम्पल आपको चाहिए जो शेयर गिरते हैं? गिरने का मतलब ख़राब नहीं होता है, गिरने का मतलब ख़राब नहीं होता है, इस चीज़ को रट लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे फोर्टी थ्री रुपीज़ का भाव है इसका। अगर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी अगर आप उठा के देखते हैं तो तेज़ी गिरावट, तेज़ी गिरावट, यही सिलसिला चल रहा है अभी, ठीक है। तो अभी अच्छी खासी गिरावट है, तो शायद आपका देखिए रिकमेंडेशन कुछ नहीं है। फिर मैं आपको बता देता हूँ, हाँ पैसा बन सकता है आने वाले टाइम में, तो इसके अकॉर्डिंग आप अनुमान लगा सकते हैं। चलिए देख लेते हैं अब इस कंपनी के फंडामेंटल। तो दोस्तों जून क्वार्टर की अगर बात करते हैं, एक साल पहले 720 करोड़ का रेवेन्यू आता था, उसके बाद सात सौ छप्पन, आठ सौ छः, उसके बाद आठ सौ छियानवे करोड़ का, उसके बाद नौ सौ छियासठ करोड़ का, ठीक है। अगर यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करते हैं, 108 से 114, 116, 160, 137 हो गया, थोड़ा सा कम हो गया, चलिए कोई बात नहीं। अगर यहाँ पर हम देखते हैं ग्रोस एनपीए 2.78% का है उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक का, और नेट एनपीए कितना 0.26%, ठीक है। तो बढ़िया बात है। चलिए अब देख लेते हैं प्रमोटर की होल्डिंग किस तरीके की है, ठीक है। तो प्रमोटर की होल्डिंग की अगर बात करें तो सारा माल लेकर अभी बैठे हैं अपने पास 68.94%, ठीक है। धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा माल हल्का फुल्का थोड़ा बहुत निकाला है, बहुत ही 1% के करीबन, ठीक है। वही यहाँ पर एफ I D I ने खरीद लिया है, ठीक है। तो डी I की बात करें 10% की हिस्सेदारी है, ठीक है। तो चाहो तो इस शेयर पे आप फोकस कर सकते हो, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म की कोई बात यहाँ पर नहीं चल रही है, ठीक है। शॉर्ट टर्म में तो बहुत कुछ परेशान किया जाता है, देखिए गिर भी गया है, ठीक है। लॉन्ग टर्म की बात यहाँ पर होगी। चलिए दोस्तों अगला शेयर होगा सर्वेश्वर फूड लिमिटेड। नौ रुपये का शेयर का भाव यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इस चीज़ को रट लीजिए, ठीक है। क्या कि इस कंपनी, ये शेयर यहाँ पर नहीं होता था। सबसे पहले तो समझिए कि ये कंपनी बहुत ऊपर वाले दाम पर होती थी। एक शेयर के बदले में दस शेयर दिए इसने, और एक शेयर के बदले में दो शेयर, यानी कि टोटल मिला के एक शेयर का तीस शेयर कम से कम कर दिया इसने, ठीक है। उसके बाद एडजस्ट हुआ और आज की डेट में यहाँ पर मिल रहा है आपको दस रुपये के आसपास, और भी ज़्यादा नीचे पहुँच गया था, ठीक है। तो अकॉर्डिंगली अगर देखें तो धीरे धीरे तेज़ी भी थोड़ी थोड़ी बन रही है इसके अंदर, ठीक है। तो चाहो तो इस शेयर पर फोकस कर सकते हो, इस कंपनी के रिजल्ट्स आए हैं, रिकमेंडेशन कोई नहीं है, ठीक है। फिलहाल देखेंगे यहाँ पे नौ सौ इकसठ करोड़ का मार्केट कैप इस कंपनी का है, यानी कि एफ आई अगर कंपनी के अंदर स्प्लिट बोनस देने के बाद एक दो लाख करोड़ का मार्केट कैप हो जाता है, तब आपको थोड़ा सा सोचना है कि इस कंपनी से पैसा नहीं बनेगा। लेकिन अगर लार्ज कैप वाली हैं, बढ़िया फोकस वाली कंपनियां हैं, तो उनके अंदर भी गिरावटें होती हैं, ठीक है, गिरावटों पे खरीदें, उनके अंदर ही पाँच दस दस परसेंट बनता है। लेकिन अगर मोटा पैसा बनाना है, बड़ा लंबा पैसा बनाना है, कई कई गुना, तो छोटे शेयर पे आपको ध्यान देना पड़ेगा। ये स्टॉक मार्केट का फैक्ट है, देख लीजिए आप जी। बहुत बढ़िया बढ़िया शेयर हैं, तो क्या पचास गुना तो अभी रिलायंस पावर ने बना के दिया है, एक रुपये का शेयर पचपन रुपये मारा है। अब क्या करोगे रिलायंस इंडस्ट्री का, बताइए ना। पिछले पाँच साल में रिलायंस इंडस्ट्री ने कितना पैसा बना के दे दिया? देखिए फैक्ट है, प्रैक्टिकल पर आइए आप जी। वहां पर डूब सकता था, कुछ भी हो सकता था, लेकिन क्या उतना पैसा बना के दिया? देखिए कहीं पर पैसा सेफ है तो वहां पर पैसा कम बनेगा, जहां पर थोड़ा सा रिस्क है वहां पर देखिए पचपन पचास गुना भी पैसा भी तो बन रहा है ना, ठीक है। तो ये चीज़ आपको रट लेनी चाहिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पचास गुने के चक्कर में सारा पैसा आप लगा दोगे, नहीं। रिस्की टाइप शेयर के अंदर जिनके मार्केट कैप कम है उनके अंदर बड़ी बड़ी गिरावटें भी देखने को मिलती हैं, लेकिन जब तेज़ी बनेगी तो एकदम से ही तेज़ी ज़बरदस्त बन जाती है, एकदम काम हो जाता है, अपर सर्किट के साथ शेयर भागता है। कहीं से पैसा कमाया, जैसे कि कहीं से बीस हज़ार रुपया या पचास हज़ार रुपया, कहीं से बीस हज़ार रुपया कमाया आपने, ठीक है। पांच कंपनियां आपने ढूंढी, उनके अंदर पाँच पाँच हज़ार रुपया लगा दिया आपने, ठीक है। उनके अंदर भी टुकड़ों टुकड़ों में लगा सकते हो, एक एक दो दो हज़ार या ढाई ढाई हज़ार रुपया करके, ठीक है। तो खरीद के छोड़ दिया, उनमें से एक भी चलेगी तो सारा पैसा कवर कर देगी एक ही कंपनी, समझ बात आई। तो ये होता है पैसा, वहाँ पर डूबेगा भी, ऐसा नहीं कि नहीं डूबेगा पैसा, डूब भी सकता है, लेकिन बहुत सारी कंपनियों में लगा के रखा तो कोई ना कुछ ना कुछ तो ज़्यादा चलेंगी, तो वो सारा पैसा एकदम कवर आपका हो जाएगा, ठीक है। तो देख सकते हो, मन नहीं करता तो अवॉइड कर दीजिएगा। चलिए इस कंपनी के फंडामेंटल मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों अगर बात करते हैं यहाँ पर सितंबर क्वार्टर की, तो देखिए यहाँ पर देखिए 205 करोड़ का रेवेन्यू था, उसके बाद दो सौ उनतीस करोड़ का, उसके बाद दो सौ सैंतालीस करोड़ का, उसके बाद 233 करोड़, उसके बाद 271 करोड़ का। लगातार इस कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है। चलिए अब देख लेते हैं प्रॉफिट भी देख लीजिए इस कंपनी का, तो प्रॉफिट कम है लेकिन बढ़ रहा है। पिछले चार पाँच क्वार्टर की अगर बात करते हैं तो देखिए लगभग ये मान के चले कि पाँच पाँच करोड़ या चार चार करोड़ का प्रॉफिट था, वो आठ करोड़ में कन्वर्ट हो चुका है। चलिए एक बार प्रॉफिट पूरे पूरे साल का देख लेते हैं, थोड़ा सा एक आइडिया मिलता है उस चीज़ से कि कंपनी के अंदर ग्रोथ हो रही है कि नहीं हो रही है, ठीक है। तो देखेंगे यहाँ पर आठ करोड़, छः करोड़, तेरह करोड़, सत्रह करोड़ और अट्ठारह करोड़, इस तरीके से पूरे पूरे साल का प्रॉफिट है। उसके बाद देखिए अट्ठारह करोड़ से सीधा सीधा प्रॉफिट गिरकर कितना पहुंच गया, तीन करोड़। इसलिए रिस्की कंपनियां हैं, समझ में आ रही है। उसके बाद फिर बढ़ना शुरू हो गया, ठीक है। तो रिस्की कंपनियां काफ़ी सारी होती हैं, उनके अंदर बड़ी बड़ी गिरावटें, आपको मार्केट के अंदर अपना बैग उठाकर निकलना है और देखना है कि कहाँ पर रिस्की टाइप में भी सस्ता माल मिल रहा है, बढ़िया कंपनी में भी कहाँ पर सस्ता माल मिल रहा है, क्योंकि वो बेचना है बाबूजी आपको। जी मैं तो शेयर मेरा गिर गया, मैं क्या करूं, तो आपने सोचा नहीं था मुझे मुझे बेचना भी पड़ेगा, ये बेचना भी तो था आपको शेयर ये। जी मैं बेचूं कैसे, वो तो गिरा पड़ा है नीचे। तो आपको मालूम नहीं कि शेयर गिरते भी हैं? जी मालूम तो है। तो फिर आप बच्चों वाली बातें क्यों कर रहे हो कि शेयर गिरेंगे नहीं? भाई मार्केट ऐसा ही है।
ऐसा ही है मार्केट, सारा पैसा किसी एक कंपनी के अंदर लगाना नहीं है और गिरावट की पहले तैयारी, तेजी की बाद में, गिरावट की पहले तैयारी करो। अगर स्टॉक मार्केट के अंदर आए हो, गिरेगा पहले शेयर, जब आपको थका देगा तब भागेगा। जी मैं चुपचाप बैठूं और अपॉर्चुनिटी ढूंढूं, हो तो ऐसे महात्मा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि एक एक महीने में एक ही ट्रेड लेते हो, चुपचाप बैठ के पूरी पूरी वीडियो देखते हो, पूरा मार्केट का मजा लेते हो, वो कहीं अच्छी गिरावट मिलती है, सबसे बढ़िया बात है, लगाइए एक बार में, कोई बात नहीं है अगर आपको मिलता है ऐसा शेयर, ठीक है, लेकिन सारा पैसा फिर भी नहीं लगाना है, ठीक है। तो ये जनरल इन्फॉर्मेशन आपको आनी चाहिए अगर स्टॉक मार्केट में टिकना चाहते हो। वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।